Hello students, welcome to my YouTube channel Web Maths. आज हम NCERT के Maths Class 10 का प्रश्नावली 1.1 का Question No. 4 सॉल्व करने जा रहे हैं। पिछली कक्षा में हम लोगों ने Question No. 3 सॉल्व कर लिया था। अब हम लोग Question No. 4 की ओर मूव करते हैं। Question No. 4 कह रहा है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी m के लिए 3m या 3m प्लस 1 के रूप का होता है। तो सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं कि माना b बराबर q, आप लोग जान b बराबर 3। आप लोग जानते हैं कि किसी भी जैसे ये m के पहले वाला को ही b कहते हैं, जैसे ये 3q है तो इसको ही हम लोग b कहते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं a बराबर बी क्यू प्लस are, उसमें q या फिर m जो भी है उसके ही गुणज को हम लोग b कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पर b बराबर 3 आप लोग देख सकते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर b बराबर 3 रख लिए। तो हम लोग यूक्लिड भाग एल्गोरिथम का प्रयोग करके ये क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यूक्लिड भाग भाग एल्गोरिथम के हिसाब से a बराबर बी क्यू प्लस आर, जिसमें 0 से बड़ा और बराबर आर होता है, यानी कि आर हमारा शेषफल होता है और उससे बड़ा बी होता है। तो हम लोग जानते हैं बी हमारा 6 है, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं 0 से बराबर और बड़ा आर और हमारा बी है 3। क्या हमारा बी 3 है? तो इसीलिए अब इसलिए हम लोग जानते हैं कि बी थ्री है, थ्री है तो आर उससे छोटा है, तो आर का मान क्या हो, क्या क्या हो सकता है? आर का मान 0 हो सकता है, आर का मान 1 हो सकता है, आर का मान 2 हो सकता है। तो इसीलिए हम लोग सभी मानों को रख रख कर देखेंगे। तो जब हम लोग आर बराबर 0 रखेंगे तो हम लोग ए बराबर क्या होगा, थ्री क्यू प्लस जीरो। तो इसको हम लोग थ्री क्यू भी लिख सकते हैं। अगर हम लोग आर बराबर 1 रखेंगे तो ए बराबर क्या हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस वन। अगर हम लोग आर बराबर 2 रखेंगे तो ए बराबर हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू। लेकिन हमें तो कह रहा है कि किसी भी धनात्मक विषम पूर्णांक का हमें वर्ग बताना है, तो चलिए हम दोनों तरफ इसका स्क्वायर कर देंगे। तो हम लोग आर तो सबसे पहले हम लोग ए बराबर थ्री क्यू का अगर स्क्वायर करेंगे तो इधर भी स्क्वायर और इधर भी स्क्वायर, ये स्क्वायर हो जाएगा, तो ये यहाँ पर नाइन क्यू क्यू स्क्वायर आ जाएगा। अब हम लोग ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू प्लस वन को भी स्क्वायर कर देंगे तो ये ए स्क्वायर आएगा, यानी कि इसे हम लोग ए कहते हैं और इसे हम लोग बी कहते हैं। तो ए स्क्वायर हम लिख देते हैं, फॉर्मूला होता है A square plus two A B plus B square. तो हम लोग लिखते हैं अब ए स्क्वायर यानी कि थ्री क्यू यानी कि थ्री क्यू का square plus two A B यानी कि टू इंटू ए यानी कि थ्री क्यू, बी यानी कि वन, फिर बी स्क्वायर तो बी यानी कि वन का स्क्वायर। तो ये क्या आएगा nine Q square plus two three या सिक्स और वन तो सिक्स ही रहेगा, सिक्स क्यू प्लस वन। ठीक है, यहाँ तक तो पूरा क्लियर है। तो हम लोग इस अब आगे बढ़ते हैं। ए स्क्वायर बराबर अगर हम लोग थ्री क्यू प्लस टू को भी अगर पूरा स्क्वायर कर देते हैं, वर्ग कर देते हैं, तो इसमें भी ये ए हो जाएगा और इसमें भी ये बी हो जाएगा। हम लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग पहले ही ए बराबर थ्री क्यू, ए बराबर three Q plus one, A बराबर थ्री क्यू प्लस टू मान चुके हैं, इसीलिए हम लोग ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू प्लस टू का भी स्क्वायर कर देंगे, होल स्क्वायर कर देंगे। तो इस ए हमने फॉर्मूला पहले ही पढ़ा है कि A square plus two A B plus B square होता है। तो ए स्क्वायर यानी कि थ्री क्यू का हम लोग स्क्वायर कर देंगे, टू ए बी यानी कि टू इंटू ए यानी कि three Q into B, B यानी कि two plus B square, B square यानी कि टू का स्क्वायर। तो हम अगर इसे लिखते हैं nine Q square plus two three या सिक्स और सिक्स टू या ट्वेल्व क्यू, ये ट्वेल्व क्यू आ जाएगा और प्लस ये टू टू जा फोर आ जाएगा। तो हमें तो किसी भी धनात्मक पूर्णांक को थ्री थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में लिखना है। तो चलिए इसे लिखते हैं लिखते हैं तो हम लोग इसे थ्री नाइन क्यू स्क्वायर को हम लोग थ्री कॉमन ले लेंगे तो ये थ्री क्यू स्क्वायर हो जाएगा। और इस थ्री क्यू को अगर इस थ्री क्यू को हम लोग एन एम मान लेंगे तो ये थी बराबर थ्री एम होगा। ये क्वेश्चन ऐसा ही है, इसे कुछ रट, रटना ही होगा, ये लेट मानना ही होगा, इसलिए इस पूरे को हम लोग एम मान लिए हैं, इसलिए ये थ्री एम आएगा और हमारा पहला टर्म संतुष्ट हो गया। तो चलिए हम लोग सेकेंड की ओर आगे बढ़ते हैं। ये nine A square plus six Q plus one है, अगर हम इसमें भी थ्री कॉमन ले लेते हैं तो देखिए थ्री ए स्क्वायर प्लस ये इसमें टू क्यू हो जाएगा, क्यों थ्री टू या सिक्स आपका कॉमन ले नहीं आता तो मैं एक वीडियो बना दूंगा उस पर आप देख लीजिएगा। और प्लस वन, वन क्यों छोड़ दिया, क्योंकि ये कांस्टेंट था। अब हम इस पूरे को अगर एम मान लेते हैं, इस पूरे को एम, तो हम लिख सकते हैं थ्री एम प्लस वन। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर ये nine q square plus twelve q plus four, इसमें तो अगर थ्री कॉमन लेंगे तो ये फोर तो ऐसे आएगा नहीं, तो फोर को हमें वन बनाना पड़ेगा। तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं nine q square plus twelve q plus three plus one, हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। तो चलिए आगे क्वेश्चन बनाते हैं। तो अगर इस सब में से थ्री कॉमन ले लेते हैं, ये थ्री कॉमन लिया तो ये थ्री थ्री या nine q square plus four q plus one, और ये कांस्टेंट अलग हो जाएगा। तो इस पूरे को अब हम लोग इस पूरे को m मान लेंगे। इस ये क्वेश्चन ऐसा ही इसे मानना होता है, लेट करना होता है। तो चलिए अब हम इसमें m मान लिए हैं, तो ये थ्री एम प्लस वन के रूप में ये भी प्रूफ हो गया। और हमें प्रूफ भी यही करना था कि किसी m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। तो हमारा ये प्रूफ हो चुका है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि किसी भी, हम लोग लिख सकते हैं किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। हमारा ये क्वेश्चन समाप्त हो गया। वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।